आज इस वीडियो में हम पर्यावाची सब्दों का जो डिसकसन है वो बहद रूप से करेंगे ताकि आने वाले सारे एक्जामों के लिए ये आपके लिए महत्पूर्ण वीडियो खोश रके चलिए शुरू से बात करते हैं यह फृविश एका जो वेपर है घ्रण चक्र से मैं बहई इसको लिया इसको हम् डिसेस कर लेते हैं कि लिउक्त मैं से खिडकी का पर्यावाची है बातायन, दरीचा, बारी और उपर युक्त, तो दिखे जो खिडकी है वो कैसा है, बातायन है, दरीचा है और आपका बारी है, यानि इसका जो option है, आजे सभी क्या है, ठीक है, तीक है, यानि यहाँ पर जो option आपका क्या है आपका B है खिरकी का परियाबाची बातायन होता है बारी होता है और दरीचा होता है यानि तीनों विकल्प आपके सही है अब decision के चार की तरफ चले तो क्या है बियोम का परियाबाची सब्द नहीं है अंतरिच अंबर नव और प्यूश देखें बियोम का परियाबाची सब्द कोंसा नहीं है प्यूश नहीं है प्यूश किसका होता है बच्चों आपका अमरत का परियाबाची होता है प्यूश क्या है अमरत का परियाबाची होता है अंत्रिच अंबर और नव हैं अब इसका discussion हम देख लेते हैं प्यूस अम्रत का प्रयाबाची है इसके अत्रिक शुधा अमी सोम अमी अम्रत के प्रयाबाची है अंत्रिच अंबर नव अनंत गवन व्यों के प्रयाबाची है ठीक है चोर का प्रयाबाची सब्द है यह most important है repeatable प्रस्ट है, चोर का परियावाची सब्ध है, खनक, धुशर, उदक और धलचर, तो तो देखो, तसकर रजनिचर, कुंभिल, दस्यू, इसके अलाबा आपता होता है, कज्जाक, क्या होता है, कज्जाक होता है, और कविज होता है, तो तिक है, यह भी किसके चोर के ही परियाबाची होता है वाच्छो साथ ही दूसर किसका होता है दूसर गधा का परियाबाची होता है और थल्चर किसका होता है पृत्वी का परियाबाची होता है तो आपको चारों के चारों आपको याद होने चाहिए अब बात करें बिजली का परियाबाची कौन सा है सरवरी तर्या, दामनी और रमडी, तो बिजली पूछा है, तो बिजली का जो है, वो कौन का होता है, दामनी होता है, यानि D-Option इसमें दे रखा हुआ है, ठीक है, सरवरी किसका होता है, ये रात का होता है, ठीक है, किसका होता है, सरवरी रात का होता है, अब इसकी बैक्चा देख है अब सरबरी किसका होता है सरबरी बच्चो ये रात्री का होता है और जो तन्या है वो किसका होता है पुत्री का होता है जबकि रमणी जो होता है बच्चो वो आपका नारी का होता है बात करें चंद्रहास की है तो चंद्रहास का परिया बात करें तो इसमें चंद्रहास प्रस्था का पर्यावाची सब्द है तो बस्था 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 का पर्यावाची सब्द है तो देखे, इसका जो राइट आंसर है, वो क्या है आपका विपला है, बसुदा का जो पर्यावाची है, वो शब्द विपला है, इसके अन्य पर्यावाची सब्दों की बात करें, धरा, मही, मेदनी, अवनी और छिती, यह सब किसके बच्चों है, यह पृत्वी के क्या है, साथी सरवरी किसका है, सरवरी आपका रात्री का पर्यावाची है, जब कि पयास्वनी किसका है, पयास्वनी आपका नदी का पर्यावाची है, अब हुतासन किसका पर्यावाची है, निर्धन अगरित अगनी और अखण है, तो हुतासन किसका है, अगनी का होता है, अनल हु बानू, दहन, बायू सका और धूम के तू भी इसके अन्य पर्यावाची होते हैं। आप प्रसेजंगे हम 10 की हम बात कर लेते हैं। ठीक है। तो क्या कह रहा है। निम लिखित विकल्पों में चंचरीक सब्द का पर्यावाची बताईए। तो हवा, मित्र, ब्रहमर और आप पुत्र है। तो चंचरीक किसका है। चंचरीक आपका ब्रहमर का है। क्या है। इसके अलाबा बात करें। तो इसका क्या होता है, मिलिंद होता है, क्या होता है, मिलिंद होता है, दूरेफ होता है, अली इंपोरेंट है, सडपद इंपोरेंट है, और मधुकर इंपोरेंट तिमिर का जो पर्यावाची है और आपका अंदकार है तो तिमिर का मतलब होता है पर्यावाची आपका अंदकार है क्या है अंदकार ठीक है इसके अंद पर्यावाची बात करें तो तम होता है तमस होता है अंधेरा और अंधियारा होता है किसका है यह तिमिर के पर्यावाची है आजम सूर की बात करें तो सूर के पर्यावाची का है दिन करें भास करें आदित यह सूर के पर्यावाची है रातरी की बात करें तो रातरी के दो पर्यावाची बहुत important है एक तो है निसीत और दूसरा है आपका सरवरी यह अक्सर repeatable person होते हैं यहां पर कि रात्री के पर्याबाची कौन से हैं तो निसीत और सरवरी अब यहां प्रसंग या बार है जीव का पर्याबाची जीव यानि जिवा ठीक है तो पर्याबाची है तो देखिए बचन रसना जीव और दोहनी इसका जो राइट आंसर है बच्चो वह आपका रसना होता ही है इसके अलावा क्या होता है आत्मा जवान अंते करण और जिहवा यह सब किसके हैं यह आपके रसना के पर्याबाची है ठीक है जीव के पर्याबाची है अपाना यह हो सकता है इस साल आपको यह रिपीट भी कर दे अपाना सब्द का पर्याबाची आराधना तो अपर्णा जो है बच्चो वो आपका पारवती का है इसके बात करें अपर्णा की तो ये उमा, शिवा, भवानी, गौरी और रुद्रानी इनके भी क्या है ये पर्यावाची है यानि अपर्णा पारवती, उमा, शिवा, भवानी, गौरी और रुद्रानी ये क् प्रित्वी के पर्यवाची हैं, अब देखिए प्रसंद बहुत महत्पून हैं, यह प्रित्वी का है, निमलिकित में प्रित्वी का पर्यवाची सब्द नहीं है, इला, अचला, अवनी और अचल most important है तो देखिए पृत्वी का जो पर्यावाची सब्द नहीं पूचा है तो देखिए इसमें कोज़ा नहीं है अचल नहीं है क्यों अचल आपका परवत का होता है किसका होता है परवत का होता है इला आपका प्रिष्वी का पर्यावाची है अचला है और आपका अवनी होता है और हम बात करें तो जो अचल परवत अधिक अटल इस्थिर द्रड और अविचल ये किसके हैं ये पहाड यानि परवत के पर्यावाची है जबकि इला अचला अवनी ये किसके प्रिष्वी के वाची है टिक है अब आ देखो फिर आगे बिसिक पंदर बहुत इंपोर्टेंट है बिसिक किस सब्द का परिया वाची है बुद्ध बान तरू और शरो बर तो देखिए जो बिसिक है वो आपका बान का परिया वाची है बिसिक, तोमर, नाराच, सर, इसू, सायक, डियानका इस इशू, सर और नाराच बहुत important है, अक्सर पूछे जाते रहते हैं, तो बिसिक, तोमर, नाराच, सर, इसू, और सायक, ये किस के हैं, ये आपके बाण के पर्यावाची है, ठीक है, अब देखो तरू की बात करें, बरक तो तरू का ब्रच्छ इसका थीक है तरू किसका है ब्रच्छ का है और सरोबर का क्या होता है तालाव होता है और तडाग होता है अब बात करें stabr शोलयन कम तो निमपलिकेत में खर का परयावा Schnee सब्द नहीं है दुष्ट तिनका गधा और तेज तो देखिए खर का पर्याबाची कौन सा नहीं है दुष्ट तिनका गधा और तेज है तो दुष्ट आपका खर का नहीं है दुष्ट का होता है खल होता है क्या होता है खल होता है और खर किसका होता है देखिए खर जो है वो तेज, गधा और तिनका, देखिए, खर का जो परियाबाची है, वो तेज होता है, गधा भी होता है, और आपका तिनका भी होता है, यह most important है, खर का परियाबाची क्या होता है, तेज, गधा और तिनका है, दुष्ट का परियाबाची क्या होता है, खल होता है, मैंने आपको बताया है अब यहां बात करें सत्रे में प्रसमें कि कौन सा सब्द घोडे का पर्याबाची नहीं है तो बाजी सादूल तुरंग और है तो सी ओप्सन जो सादूल है चुकि यह सिंग का पर्याबाची होता है इसलिए घोडे के पर्याबाची नहीं होगा बाजी तुरंग ये घोड़े के परियावाची है, बाजी, तुरंग, हाय, घोटक, अश्व, नभीसुत और सेंधल, ये सब किसके परियावाची है, ये घोड़े के परियावाची है, ठीकर, बात करें टीका, टीका सब्द बहुत important है, यहां से पूचा जा सकता है, टीका सब्द का परियाए ह यह सब किसके हैं टीका के वह हैं सेस क्या है असंगत हैं प्रसंगया 19 की हम बात कर लेते हैं निमलिकत में यमुना का पर्याबाची सब्द नहीं है हनसुसुता कशना अरकजा और कूलनकसा है यमुना का पर्याबाची सब्द नहीं पूचा है तो देखो जो कूलनकसा है तो इ मुना के पर्यावाची है जब कि कूलन कसा आपका नदी का पर्यावाची है इसलिए ये आपको मालूम होना चाहिए ये कहीं भी रिपीट हो सकता है कि कूलन कसा किसका पर्यावाची है तो ये नदी का पर्यावाची है बात करें 20 में प्रसंकी है कि निमलिकत में से मीन का समान अर्थी है जक, अली,łeश, शटपद और शीलीमुख। दएको जघए है इसना इसके अलावा देखो। यह जो शीलीमुख, शपद और यौ अली दिखाई देरह यह तीनों यह तीनों यह आपके ब्रहमर के हैं। और मीन का होता है जक हुता है। और एक को ओर होता है सफरी ठीक है यह भी मचली का होता है और मतस्य यह भी किसका होता है यह भी आपका मचली का होता है 21 की हम बात कर लेते हैं निमलिकत में ऐसे केतू का परयावाची नहीं है जन्डा, पताका, ग्रह और निशान तो देखियो जन्डा तो होता है, निशान होता है पताका होता है केतू का तो ये तो केतू सम्भद देता है B option मचा ग्रह ग्रह केतु का परयावाची नहीं है, जन्ना पता का निशान केतु के परयावाची है और ग्रह क्या इससे बिन नहीं, बाइस वादे को तर्वार फिर आ गया, यह मुश्ट रिपीट होते रहते हैं, तो आपको यह सारे जो पॉइंट्स हैं, आपको याद होना चाहिए, और म दौनों को एक साथ दिख लेंगे, तो मुझे लगता है, फिर दस मैंसे दस ही, आपको आएंगे, चाहिए, प्री हो, फिर आपका चाहिए, मैंसो, तल्वार का परयावाची सब्द है, हलवार, धरवार, करवाल, और धार, दार, इसका जो राइट आंसर है, वो है बच्चा करवाल है, तनवार के, परयावाची करवाल, असी, करपान, खनंग, चंदरहा, संसीर, इत्यादी होते हैं, प्रसजितंग हम के इसकी बात कर लेते हैं, तो निमली प्रतल से, काम देव का परयावाची है, ये पूछा है, तो देखो, बिडोजा, मार, पिश्ण, और अस्म ह तो देखो मार जो किसका है ये कामदेव का परियावाची होता है मार, मंसिच, अनंग, मदन, कंदर्प ये सब किसके है कामदेव के परियावाची है जबकि जो बिडोजा है बच्चो ये आपका किसका परियावाची है ये आपका इंद्र का परियावाची है आस्म की हम बात क पिशुन जो है वो आपका चुगल खोर का परियावाची है किसका वच्चो चुगल खोर का परियावाची है यह है पिशुन ठीक है अब आया प्रसंद संख्या 24 प्रिसंद संक्या अगर हम 24 के बात कर लेते हैं तो यहां हम धननजय का पर्याए है गुडाकेस, मिर्टुनजय, धनुर्दर और सार्थी धननजय यानि यह धननजय का मरतलब होता है अरजुन तो अरजुन के पर्यावाची सीदे पूछा गया है तो गुडाकेस अरजुन का पर्यावाची होता है तो यह आपका आंसर को जाएगा धनुर्दर सार्थी और मिर्टुनजय इससे असंगत है धननजय की हम बात करें तो गुडाकेस, पार्थ, अरजुन, कौन्ते सब्साची यह भी इंपोर्टेंट है साथी कौन्ते भी आता है कौन सा है नहीं लिखा है कौन्ते लिखा हुआ है यह है कौन्ते है ठीक है और एक और आता है जिस्रू जिस्रू और ब्रहन अल्ला ब्रहन अल्ला किसका है यह आपका अरजुन के पर्यावाची है पतनी की हम बात कर लेते हैं तो पतनी का पर्यावाची कौन सा है तो देखो प्रमदा कामनी बनता और बामा तो तो पतनी के जो पर्यावाची है वो आपका बामा होता है बामा दारा इंपोर्टन्ट है बामांगी इंपोर्टन्ट है बल्लबा आपकी इंपोर्टन्ट है जबकि प्रमदा है प्रमदा और कामिनी बनिता ये किसके हैं ये तीनों जो हैं वो इस्तरी के बच्चे का पर्यावाची है नियुक्म पर्यावाची is और मुझे लगता है। तो ये कोई भी मिश्टिक मत करिएगा और अच्छे से इसको पड़ लीजियेगा पेर का पर्यावाची है पट पाध अच्छी और कार्ण तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका है पाध है पेर का जो पर्यावाची पाद होता है, पट किसका होता है, परदे का होता है, अच्छी किसका होता है, आख का होता है, और कंड का पर्यावाची कान होता है, आख की हम बात कर लेते हैं, 28 माही ये प्रस्ण है, आख का पर्यावाची है, अजा, चंचला, अच्छी और इशू, तो देखिए इसका जो अच्छी है लोचन नयन बिलोचन नेतर दीदा प्रेच्छान ये सब किसके हैं ये आपके आख के परियावाची है जबकि अंबक भी होता है अजा किसका होता है बकरी का होता है क्योंकि अज जो होता है वो बकरे का होता है चंचला किसका है चंचला साल और आड़नाव तो देखो लहू खुण लहू यानि रुदिर लहू रक्ट सोर्ित खुण हाऩus यह सब किसे यह रक्त कि परियावाची है ठेक है? अब बात करें पाई किसका परियावाची है? पाई आपका दुध का परिया वाची है जबकि हम रसाल की बात करें तो यह आम का परियावाची है और आनव की बात करें तो यह आपका समुंद्र का परियावाची है ठीक है तो इस तरह से आपके चारों आप्सन एक पार लगाते रहोगे तो बहुत आसानी से इन सारे टोपिक को आप कर पाओगे और एक्जाम में परियावाची है गर के परियावाची है बशंद्रा का परियावाची सब्द है चिति कलाधर रतनाखर और दिंकर तो चिति रत्नागर किसका है यह आपका समूंद्र का पर्यावाची है दिनकर आपका सूर्य का पर्यावाची है अब बात करेंगे बादल की तो बादल सब्द का पर्यावाची नहीं है तोयद नीरत पयोधर और तोयदी तो दिखो आपका तोयद जो है वो बादर का परियावाची है नीरत ये भी आपका बादर का परियावाची है पयोधर यहनि पानी को रखने वाला पयोधर यह तीनों परियाची बादर के है तोयद ही नहीं है क्या है तोई दी जुड़ जाएगा तो समंदर का परियावाची होता है तो तोयद पयोधर और नीरद ये किसके बातल के परियावाची है जबके तोयदी किसका हो जाएगा आपका जिसे जलद ही समंदर का है धी सब्द जुड़ जाएगा अगर पानी के परियावाची में त पतलब आकास, आम्र, अम्र, कोय, और अगनी है, तो इसका क्या हो जाएगा, आम्र की हम बात करें तो इसका होता है, रसाल होता है, अब देखो, यहां अम्र, गण, आकास, नभ, अभ, दिव, अनंत, यह किसके हैं, यह आपके अंबर के प्रयावाची है, और एक और आता है, यह किसके हैं? आकास के परियावाची हैं. और अगनी का होता है? अगनी का होता है अनल, उतासन, पाबक, ज्वाला, कृसानू. परियावाची दिश्टी से एक सब्द युगम अशुद्ध है. कौनसा? गंगा जानवी, पानी, पानी, ग्रह सदन और मयूर के की. देखो, पानी और पानी हैं, यह आपका अशुद्ध है. पानी का जो परियावाची, अम, जल, पाए, तोई, नीर होते हैं. यह जो पानी है, इसका मतलब हाथ होता है. क्या होता हाथ है? इसलिए यह अशुद्ध हो जाएगा. केकी तो मयूर का होता है, most important है. ग्रह सदन गा होता है यह भी आपका important है. ठीक है? प्रसंग के हम 35 मिदम तलें, तो क्या है? कि अदोलिक के तमें से एक परियावाची युगम सही नहीं है. पुरंदर यानि अमरपती, सरोबर यानि पुसकर, जरदी, अंबुद, और फणी, और उरग है. सही नहीं है. पुरंदर, अमरपती, यह भी इंद्र के परियावाची है, जिसे देवेंद्र है, भी सुरेश है, अर्थ समन्ध्र होता है, अबुद का अर्थ की होता है, बादर होता है, और बच्चे में ज्यादा गलती नहीं है. «ई प्रसंग उख्ता है finish? का important है। और यह फाइव इस्टार रेटिंग का यह प्रस्ण है मीमानसा का सही पर्यावाची सब्द क्या है सरूप समालोचन सुभिग्यता और निशक्रिया तो मीमानसा जो होती है इसका क्या है समालोचना होती है समालोचना बात कर ले आलोचना का बात कर ले विशले सड़ की हम बात कर ले ये निरी छड़ की बात कर ले निरी छड़, विशले सड़ आलोचना, ये सब किसके हैं? समालोचना, ये सब मीमन साखेבरयावाची है ये समझेच समूझ लेगा बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रसुन्था थर्टी सिक्समा निमलिखित सब्दों में से एक माता का प्रयावाची नहीं है अंबू, अंबा, अंबू और जननी देखो ये जो अंबू है ये पानी का प्रयावाची है किसका है पानी का प्रयावाची है जबकि अंब, अंबा और जननी ये तीनों जो है वो किसके माता के परियावाची है अम्बु किसका है ये जल का परियावाची है अम्बु जल पाए तोई नीर ये किसके जल के परियावाची है प्रस्तर होता है अपल होता है पाहन होता है ठीक है ? अब तो पसम का अर्थ क्या होता है ? पसमीना होता है और पेट क्या होता है ? पेड़ू होता है अब परसंगे थर्टी नाइन कीएम बात कर लेते हैं तो अच्छो दिकिए यह मैंने आपके सारे के सारे वीडियो जो प्रिवेस ये यार में आए हूए प्रसंगे इनको या जो रिफ्रेंस बुक हैं आपकी नालंदा पॉब्लिकेशन की पृतिनाथ पांडे ठीक है बॉह आप कर रहे हैं वह इसी किताब करिएगा लेकिन उसका रिवीजन बहुत फास्ट तरीके से करिएगा मेरा ये वीडियो आपको बहुत तो हेल्प करेगा समय विक्सित करेग आप पढ़ेंगे तो और को हो सकते हैं क्यों ये प्रसन अगर गलत कर देंगे आप तो फिर मुझे लिखता डेंजर जोन आपके पास ही खड़ा होगा और मैंने जाता और आप स्वेमनी चाहेंगे कि ऐसी इस्तिती आए ये वीडियो को लगाता और देख लीजेगा समय का म यूटिलाइज करना है जादा से जादा टाइम का यूटिलाइज करना है चलिए निमने किते में से एक बिश्रू का परियाबाची सब्द नहीं है कमलेस कमला कांत कमला पती और कमला संदे को कमलेस है कमला सन कमला कांत है कमला पती है ये बिश्रू की परियाबाची है कमला स कमलासन है यह किसका है यह लक्षमी का प्रयाबाची है तो यह option D आपका सही हो जाएगा अर्था दिये विश्रू का प्रयाबाची सब्द नहीं है देखिए लक्षमी का नहीं यह आपका ब्रह्मा का है किसका है ब्रह्मा का है कमलासन विश्रू का नहीं बलकि ब्रह्मा का प् कमला कांथ और कमला पती यह विश्रू के परयावाची है विश्रू के अन परयावाची देखें तो जनारदन लच्छमी पती चतर भूज अच्युत गर्वनद्वाज और चक्रपाणी है प्रसंद संग के हम 40 की तरफ चलते हैं तो हम देखते हैं क्या कौन सा सब्द भ्रह्म का परयावाची नहीं है कमला संद चतरमुक चतरानन और चतर भूज भ्रह्मा का परयावाची नहीं है तो यह अभी में नताया चतर भूज यो है वो प्रह्मा का परयावाची नहीं है तो चतर भूज भ्रह्मा का नहीं है बलकि किसका बिश्रू का यह परयावाची है भ्र जादी किसके हैं यह आपके भ्रह्मा के पर्यावाची है प्रसंग आप फोटी बंगें बात कर लेते हैं हेनागरव का पर्यावाची सब्द है विष्णु भ्रह्मा महेश और गरेश ठीक है तो देखो हेनागरव किसका है यह आपका भ्रह्मा का पर्यावाची है बहुत जो है उनका पर्यावाची गिरा है और उनके पती कौन है ब्रह्मा है इसे गिरापती है ठीक है आप देखो इसमें से जो आपकी संसुरित आंसर की आई थी उसका इस प्रिश्टी करण है ठीक है इसमें उन्होंने A और B यानि दौनों को मान लिया था लेकिर रियल्टी में इ कौनसा बर्ग अशुद्ध है इंद्र रतीष सास और मध्वा इंद्र होते है रतीष यानि रती से समझ देता है सास और मध्वा ये आपका सही है क्या पूछ रहा है। सही कैसे हो गया। परहवाची की दिश्टी से एक बड़ सुद्ध है। अच्छा। देखिए। इसका जो राइट आंसर है वो क्या बच्छो। यह आपका घर, निकेतन, आयतन, और निले है। यह बी ऑप्सन इसका सही है। घर, निकेतन, आयतन, और न किस्ताच- और मदवा। टिक है। इंदर है, रतीस है। रतीस तो आपका किसका होगा। रतीस, मदवा। यह तो उनके होते हैं क्या बोलतह은ां आपके। काम देव के, क्यों होते हैं, रतीज और मधवा काम देव के होते हैं, यह तो गलत हो गया, ठीक है, जहानवी आपको गंगा होता है, इसलिए गलत होता है, बस्तर, पाटक, अंबर और चीर है, ठीक है, इसका इडाय टांसर के आपका भी अपसर है, है ना, विकल को देख लेते तो रतीज किसका है, रतीज जो है, वो काम देव के परियावाची है, देवराज, सुर्पति, पुरंदर, सक्र, सत्र, सचीपती, बासब, सुरेश, व्रतह, अमरपती, यह सब किसके हैं, यह इंद्र के परियावाची है, अब जहानवी किसका है, गंगा का परियावाची है इसके अन्य पर्यावाची की आए ठीक है पर्यावाची की दिश्टी से एक बर्ग अशुद्ध है तो देखो सिंग सेर पंचानन सेर नाहर सेर और म्रग रादी अपका यह है आन्य पाबक अनल है अरनी किसका हूता है नौका का हूता है जबकि सेस्थ्षदब भानू के प्रहा वाची है पिस्षद में क्या हूता है चुगलखूर हुता है कौन सा सब्द दास का परियावाची नहीं है कौन सा सब्द दास का परियावाची नहीं है अनुचर भ्रत्य परिकर और सेवक है तो देखिए जो दास है अनुचर भ्रत्य सेवक परिकर दास के परियावाची है एक और होता है किंकर दास का जो परियावाची होता है वो किंकर होता है परिकर्ट किसका है परिकर्ट का अन्य अर्थे परिजन भी होता है ठीक है कौन सा सब्द देति का पर्याबाची नहीं है राचस भूसूर दानव और निसाचर देखे देति का पर्याबाची नहीं है राचस दानव और निसाचर ये तो पर्याबाची देति के हैं है भूसूर नहीं है ये भूसूर किसका होता है यही ब्रहमण का पर्याबाची होता है 46, रुख का परियावाची सब्द है, बिटप, तड़का, प्रसून और हेरम, रुख है वो बिटप का परियावाची है, पादप, पेड, अगम, गाच, साखी, तरू, दुरुम, ये सब पिसके हैं, ये रुख, अर्थाद पेड के परियावाची है, अर्थाद बिच्च के प्रसून किसका है बच्चो, ये प्रसून आपका कुस्प का परियावाची है, जबकि हेरम जो है, वो गड़ेश का परियावाची है, ये बहुत इंपोरेंट है, कि हेरम किसका है, वो गड़ेश का परियावाची है, ठीक है, परियावाची सब्द का अर्थ है, परियावा 48. प्राची सब्द का प्रयाबाची क्या है? प्राची, प्रकरत, प्रग्या और पूर्व. तो तो प्राची का जो होता है, आपका पूर्व होता है. ठीक है? क्या होता है? पूर्व होता है. यह प्राची का आपका क्या पूर्व होता है? यह कुश्ण मुझे लगता है कि 2023 मे आना चाहिए ये रिपीट मार सकता है ठीक है यहाला कि दो या तेरे में ये आ चुका है प्राचीन पुराना का और प्रग्या सुर्शुति का प्रयाबाची है प्रकर्त का साथिक अर्थ जो प्रकर्ति से उत्पन हुआ हो तरंग सब्द का प्रयाबाची है पुसकर कूल जलदी और उर्मी तरंग का प्रयाबाची है वो क्या है आपका उर्मी होता है तरंग सब्द का प्रयाबाची क्या उर्मी होता है अन की बात करें लहर और वीची है पुसकर किसका होता है ये तालाब का होता है और कूल जो होता किनारा के है China कूल किनारे का जल्दी किसका होता है समंधर का प्रयावची होता है ब्रसां गया इस आज के इस वीडियो का यह मैंने चोड़ा शोड़ी वीडियो करदे नहीं क्योंकि एक वीडियो दिखेंगी तो आप परिशान हो, आप 50-50 के वीडियो देख लिएगा, मुझे लगता है 5 वीडियो बनेंगे पुराने पेपर्स का, और पूरा का पूरा पेपर आपका इसी से ही लेगो आजाएगा, जैसे क्रोध सब्द का परयावाची है, संताप, अमर्स, बेमनस से और भीती, तो पर सतुर्ता का, और भीती जो है, वो दर का परयावाची है, इस तरह से यह हमने 50 आपको परयावाची सब्द कराए हैं, 50 नि 5 हम कराएंगे, तो आपको 500 परयावाची हैं, और साथी मेरा एक और वीडियो है, जो मैंने अपने महतपून अनुम से बनाया है, जो आपके एक्ज जा सकता है, फिर आपको चाहिए, वो कोई साभी एक्जाम हो, उस वीडियो को आप जुरूर देख लीजेगा, वहाँ जो पॉइंट बताए है, मुझे लगता है, इसमें वही सारे रिपीट होते रहते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम 50 से आगे के परयाव पर लीजेगा, और अगर कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं, तो टॉपर्स कलब आईएस अकेडिमी प्ले स्टोर से डाउनलूड कर लीजेगा, और बहां हमारी विविन कोर्स बहुत कम दर पर आपके लिए उपलब्द है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद कि अल्गा है, मिलते हैं, पर आपके लीजेगा लिए स्टोर से वीजेगा, और आपकेड़ कर लीजेगा ख़तास जारा हैं?